नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Sumit Kadel और Jawan का ट्रेलर देखा। For me it is mass का बाप trailer, father of all mass cinema, directed by Atlee. दोस्तों, बॉलीवुड में इतना बड़ा धमाका करने वाले हैं अटली जिसका आप लोगों को शायद अंदाजा नहीं है। इसके ट्रेलर देखने के बाद मुझे लगता है कि जब ये फिल्म आएगी और जब फिल्म ब्लॉकबस्टर होगी तो एटली के घर के सामने और जितने भी तमाम तेलुगु, मलयालम, तमिल जो डायरेक्टर्स है जो ऐसी फिल्में बना सकते हैं, उनके सामने बॉलीवुड के प्रोड्यूसर्स की, उनके घरों के सामने, उनके ऑफिसेज के सामने लाइन लग जाएगी उनको साइन करने के लिए। दोस्तों, इसको बोलते हैं सही मायनों में मास सिनेमा। मास सिनेमा मतलब ये नहीं होता है कि एक हीरो सौ गुंडों को एक साथ मार रहा है और वो सब हवा में उड़ रहे हैं। ये सब पंद्रह बीस साल पहले अच्छा लगता था। आज के टाइम पे मास वो होता है जिसमें स्टाइल, सब्सटेंस और एलिवेशन इक्वल मायनों में होता है। ऑडियंस उसको देखे तो उसके रोंगटे खड़े हो जाए, इमोशंस इतने स्ट्रांग हो जो कि आपके सीने में चुभ जाए, एक्शन ऐसा हो जो हॉलीवुड के लेवल का हो, रॉ हो, स्लो मोशन भी हो और hand to hand combat fight scenes भी हो। मसाला वो हो जिसको देख के ऑडियंस थ्रू आउट इंगेज्ड रहे, हुक्ड रहे, पुक्ड रहे। ये होता है सही मायनों में मास सिनेमा, जो कि एटली ने तमिल में बहुत सारा बनाया है। राजा मौली बनाते हैं, साउथ के बहुत बड़े बड़े डायरेक्टर्स बनाते हैं। हमारे यहाँ के डायरेक्टर्स एक जमाने में अच्छा मास सिनेमा बनाते थे, लेकिन अब वो साउथ की कॉपी करते हैं और जब ओरिजिनल बनाते हैं तो ऑडियंस उससे कनेक्ट नहीं कर पाती। लेकिन Jawan के ट्रेलर में वो सब कुछ था जो इस फिल्म को एक आइकॉनिक बॉलीवुड मास सिनेमा बनाए। और ये बॉलीवुड फिल्म नहीं है मेरे हिसाब से, ये एक प्रॉपर इंडियन फिल्म है जिसको तमिल सिनेमा के बहुत बड़े डायरेक्टर ने बनाया है, बॉलीवुड के हीरो ने इसमें काम किया है और टेक्नीशियंस ऑल ओवर इंडिया से है। तो it's a proper Indian film. अब आइए बात करते हैं ट्रेलर की। दोस्तों, Shahrukh khan को आज तक किसी डायरेक्टर ने इस रूप में प्रेजेंट नहीं किया। इसके ट्रेलर में कम से कम छह से सात Shahrukh khan के लुक है जो इनके फैंस इमेजिन करते थे अपने वाइल्ड इमेजिनेशन में कि काश Shahrukh khan हमें ऐसा दिखे, काश Shahrukh khan हमें ऐसा दिखे, काश Shahrukh khan हमें बॉल्ड लिखे, काश Shahrukh khan हमें एक अलग टाइप की बियर्ड में दिखे, काश Shahrukh khan हमें इस लुक में दिखे। वो सारे सपनों को अटली ने सच बना दिए है। वो सारे एक्सपेरिमेंट Shahrukh khan के लुक के साथ एटली ने कर दी है जो कि एक सिर्फ डाई हार्ट Shahrukh khan का फैन कर सकता है। इस अवतार में Shahrukh khan साहब को हम सब ने इमेजिन किया था, लेकिन बड़े पर्दे पे हम कभी देख नहीं पाए थे और अली ने उस Shahrukh khan को बड़े पर्दे पे उतार दिया है। आर्मी ऑफिसर है, क्रिमिनल है, जेलर है, पुलिसमैन है, बॉल्ड लुक में है, अच्छे बियर्ड लुक में है, मूंछ में है, लॉन्ग हेयर्स में है, वो किस लुक में इसके ट्रेलर में नहीं है।
कहानी बिल्कुल भी रिवील नहीं की गई इसके ट्रेलर में, वो इसकी सबसे बड़ी खास बात थी। और एलिवेशन सीन्स तो भरपूर थे इसके ट्रेलर में। कितना लेविश इसका सेट था, कितने भव्य एक्शन थे, टेरिफिक बीजीएम बाय अनिरुद्ध। तो ओवरऑल दोस्तों Jawan का ट्रेलर इज आउटस्टैंडिंग. ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पे तबाही मचा देगी। मेरी डिस्ट्रीब्यूटर से बात हुई, एग्जीबिटर से बात हुई, दे आर वेरी एक्साइटेड. और ये इसका इंडिया में ओपनिंग 60 करोड़ प्लस लगेगा, तमिलनाडु में भी बहुत बड़ी खुलेगी। मैं देता हूं Jawan के ट्रेलर को 4 stars out of 5 and I think that it will be a game changer for Bollywood cinema, it will be a game changer for Indian cinema. सारे रिकॉर्ड टूटने वाले हैं। आपकी क्या राय है कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। Signing off Sumit Kadel, thank you.